राधे राधे। सब्सक्राइब कीजिए सुनीता खोखर चैनल को, बेल आइकन दबाइए, कान्हा जी की वीडियो की नोटिफिकेशन पाइए।
राधे राधे, Sunita Knitting में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, हमने बेबी पिंक कलर की ऊन ली है, जिसके हमने तीन नंबर कान्हा जी के बूट बनाए हैं। तो आज हम तीन नंबर कान्हा जी की ड्रेस बनाने वाले हैं पिंक कलर की, जिससे उनका पूरा सेट बन जाए। और ये हुड वाली ड्रेस हम बनाएंगे। तो ये भी रिक्वेस्टेड वीडियो ही है कि हमने जैसे ज़ीरो से एक नंबर कान्हा जी की जो ड्रेस बनाई थी हुड वाली, वो दो नंबर कान्हा जी को भी आ जाती है, क्योंकि वो उल्टा उल्टा हमने बनाया था। तो ज़ीरो को थोड़ा सा लूज़ आती है, लेकिन दो, एक से दो नंबर कान्हा जी को अच्छे से आ जाती है। पाँच से छः नंबर कान्हा जी की हमने बनाई है, वो भी बहुत अच्छी फिटिंग में आती है ड्रेस। तो अब हमारे पास तीन से चार नंबर की हमने बनानी थी, तो इसलिए हमने आज तीन से चार नंबर कान्हा जी को ये ड्रेस आ जाए तो हम पिंक कलर की ड्रेस बना रहे हैं और दस नंबर सिलाई के साथ में हम बनाएंगे। और इसको हम थोड़ा सा चेंज करेंगे, डिज़ाइन थोड़ा सा चेंज करेंगे। जैसे हमने ज़ीरो से एक नंबर कान्हा जी की बनाई तो उसमें हमने सेम कलर की बनाई थी। छः नंबर कान्हा जी की बनाई तो दो रंग की बनाई थी। ये फिर से हम एक रंग की बना रहे हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिज़ाइन यानी कि बनाने का तरीका, पैटर्न थोड़ा सा अलग होगा। इस तरीके से हम सोलह फंदे डालेंगे सिंगल ऊन से और उल्टी उल्टी हम सिलाइयाँ बनाएंगे। सोलह ही सिलाइयाँ हम उल्टी उल्टी बना लेंगे। तो देखिए, इस तरीके से हम दोनों तरफ से उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बना रहे हैं। सोलह सिलाइयाँ बनाएंगे तो ये जो लाइनें हैं हमारी उल्टी उल्टी, ये आठ लाइनें आएंगी। तो आपको जैसे अगर आप पाँच नंबर से छः नंबर का मैंने बता ही दिया है, और ये हमारा तीन से चार नंबर कान्हा जी का है। ये देखिए, इस तरीके से दोनों तरफ से उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बना रहे हैं। पहला फंदा हम उल्टा बिना बुना इस तरीके से ले रहे हैं, जिससे कि यहाँ से देखिए ऐसी फिनिशिंग आएगी। तो हम ये हमारी सोलहवीं सिलाई है, तो इसको बना लेते हैं। तो ये देखिए, हमने सोलह सिलाइयाँ बना ली है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ लाइनें बन के तैयार हो गई। इसमें हमने जो ये हमारा हुड है, ऊपर का कैप है जो कान्हा जी का, ये हमने उल्टा उल्टा बनाया है। नीचे से इसमें हम सीधा उल्टा बनाएंगे। जैसे हमने जीरो साइज में भी उल्टी उल्टी सिलाई बनाई है, एक नंबर की ड्रेस बनाई है, और हमने जो छः नंबर की कान्हा जी की, पाँच से छः नंबर कान्हा जी की ड्रेस बनाई है, वो भी हमने उल्टी उल्टी बनाई है, लेकिन उसे दो रंग से बनाया है। तो इसमें हमने सोचा क्यों ना सीधा उल्टा बनाया जाए। तो हर ड्रेस में थोड़ा सा चेंज होना चाहिए और इसमें फंदे बढ़ाने का तरीका भी थोड़ा अलग होगा।
तो इस ड्रेस में आप चाहे तो क्रोशे से लेस नहीं बनाइएगा, वो आपकी इच्छा है, बिना उसके भी अच्छा लगेगा, क्योंकि हम साइड में यहाँ पर तीन फंदों का बॉर्डर बनाएंगे। अगर आपको बनाना है तो आप बना भी सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। ये देखिए पहला फंदा बिना बुना लिया और ये तीन फंदे हमने उल्टे उल्टे ले लिए। ठीक है, तीन फंदे उल्टे हो गए, ऊन को पीछे किया और यहाँ से भी तीन फंदे हमारे इसी तरीके से होंगे। बीच में कितने फंदे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच और पाँच दस। इन दस फंदों को हम डबल कर देंगे, यानी कि बीस कर देंगे। कैसे, सीधा बनाया ऐसे, फिर इसी फंदे को पीछे से एक बार और सीधा बनाया, क्योंकि हम बना रहे हैं यहाँ से सीधा उल्टा। दूसरा फंदा भी देखिए सीधा बनाया, पीछे लेके सिलाई को और इसी फंदे को फिर से सीधा बनाया। इस तरीके से हर एक फंदे को हम डबल कर रहे हैं, एक से दो बना रहे हैं। ये देखिए पीछे से बुन लिया, आगे से ऐसे बुना सीधा और फिर इसी फंदे को पीछे से फिर से सीधा बनाया, क्योंकि यहाँ से हम सीधा उल्टा बनाएंगे। तो यहाँ तक बना लेते, तीन फंदे छोड़ देते हैं, दस फंदों को हम इसी तरीके से एक से दो करते हैं। तो ये देखिए दसवां फंदा भी हमने इसी तरीके से एक से दो कर दिया, उनको आगे किया, लास्ट के तीन फंदे हैं इन्हें उल्टा बना लिया। तो ये देखिए बीस हो गए, तीन इधर तीन इधर, छब्बीस फंदे हमारे टोटल हो गए हैं। उल्टी सिलाई पूरी उल्टी, तो उल्टी सिलाई हमेशा इसी तरीके से बनाने। देखिए हमने यहाँ पर फंदे बढ़ाए तो थोड़े से टाइट हैं, ये देखिए इस तरीके से पूरी सिलाई उल्टी बना लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ से डिज़ाइन हमारा जो शुरू हुआ है नीचे का चोली का हिस्सा, तो यहाँ पर हम सीधा उल्टा बना रहे हैं। दो सिलाइयाँ हमने बनाई, जिसमें कि पहली सिलाई पे हमने फंदे बढ़ाए, उल्टी सिलाई पूरी उल्टी। अब सीधी पर हमें कुछ नहीं करना, इसे हम ऐसे ही बना लेंगे। पहले तीन फंदे उल्टे और लास्ट के तीन फंदे उल्टे। ये देखिए तीनों फंदे उल्टे, पहला फंदा बिना बुना लिया और पूरी सिलाई बीच में से जो बीस फंदे हमारे हो गए हैं इनको हम ऐसे सीधा सीधा बना लेंगे। तो देखिए ऐसे सीधा उल्टा बनेगा और लास्ट के उल्टे और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बनाकर फिर से सीधी साइड आते हैं। तो देखिए उल्टी सिलाई बना ली, पांचवी सिलाई है, पांचवी सिलाई पे फिर से हम फंदे बढ़ाएंगे। तो पहला बिना बुना लेके दो फंदे उल्टे, यानी कि तीन फंदे हमारे उल्टे उल्टे।
उनको पीछे किया। तो हमने बीच के हर एक फंदे को बढ़ाया था पहले, अब हम एक छोड़कर दूसरे फंदे को बढ़ाएंगे। तो पहला हमने सीधा फंदा बुन लिया ऐसे और दूसरे को एक से दो बना देंगे, ऐसे बनाया और जैसे पहले किया था पीछे से एक बार, फिर एक फंदा सीधा बनाया, दूसरे फंदे को बढ़ा दिया, एक से दो, फिर एक फंदा बढ़ाया, सॉरी बिना बुना ऐसे बिना सॉरी बढ़ाई लिया एक सीधा और दूसरे फंदे को एक से दो कर दिया। तो हमारे टोटल दस फंदे फिर बढ़ जाएंगे, तो छत्तीस फंदे हमारे टोटल हो जाएंगे। बीच में दस बीस थे, दस और बढ़ जाएंगे, तीन तीन इधर छत्तीस। तो उल्टी सिलाई बनाकर फिर से सीधी पर आते हैं। तो देखिए हम फिर से सीधी साइड आ गए हैं और ये हमारी सातवीं सिलाई है। पांचवीं पे हमने फंदे बढ़ाए, छठी उल्टी और सातवीं पे फिर से हम फंदे सॉरी फंदे नहीं बढ़ाएंगे। आपको एक बार फिर से देखिए, पहली पर हमने फंदे बढ़ाए, फिर उल्टी सिलाई पूरी उल्टी, तीसरी पर हमने फंदे नहीं बढ़ाए, हमने पांचवीं पे फंदे बढ़ाए। अब ये हमारी सातवीं है, यानी कि एक सिलाई छोड़कर हम जब दूसरी बार बनाएंगे जब हम फंदे बढ़ाएंगे। तो दो बार हमने फंदे बढ़ा लिए हैं, फर्स्ट पे और फिफ्थ पे, यानी कि पहली और पांचवीं पे। अब ये सातवीं सिलाई है हमारी, सातवीं और आठवीं पर हम कोई उल्टी तो पे तो हमने कुछ करना ही नहीं है, ठीक है ना, सीधी उल्टी बनेगी, हमेशा सीधी पे ही फंदे बढ़ा रहे हैं। तो अब हमारी सीधी सिलाई भी ये ऐसे ही बन जाएगी, तो इस पर हम फंदे नहीं बढ़ाएंगे। सातवीं सिलाई है ये हमारी, पहले बस तीन फंदे उल्टे, लास्ट के तीन फंदे उल्टे, और ये हमने सारे फंदे सीधे बना लेने हैं और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी। फिर हम आठवीं सिलाई पूरी उल्टी बनाएंगे, नौवीं पर हम फिर से फंदे बढ़ाएंगे। तो देखिए फिर से हम सीधी साइड आ गए हैं और ये नौवीं सिलाई है। ये देखिए साइड में हमारा तीन तीन फंदों का बॉर्डर चल रहा है, तो इसलिए आपको लेस बनाने की ज़रूरत नहीं होगी। आप चाहे तो बटन ऊपर से शो कर सकते हो, प्रेस बटन लगा सकते हो। तो ये तीन फंदे हमने इसी तरीके से उल्टे बना लिए, उनको पीछे किया। तो अब फिर से देखिए पहला फंदा बढ़ाया था, फिर दूसरी बार बढ़ाया तो एक छोड़कर दूसरा। अब हम दो छोड़कर तीसरे फंदे को बढ़ाएंगे, फिर से सिर्फ दस फंदे ही हमारे बढ़ेंगे। एक, दो और तीसरे को एक बार आगे से और एक बार बैक साइड से पीछे से, एक से दो करना है। फिर से देखिए एक, दो, तीसरे फंदे को एक से दो, इस तरीके से हमने पूरी सिलाई बनानी है। एक, दो, तीसरे को एक से दो। तो यहाँ पर भी हमारे दस फंदे ही बढ़ेंगे। तो ये हमारे पहले हो गए थे, बीच में छब्बीस फंदे बढ़े थे क्योंकि दस को हमने डबल किया और छब्बीस, तीन इधर तीन इधर। फिर हमारे सेकंड बार में छत्तीस फंदे हुए, अब हमारे छियालीस फंदे हो जाएंगे, फोर्टी सिक्स फंदे। तो पूरी उल्टी सिलाई बना लेते हैं फंदे बढ़ाने के बाद में, फिर सीधी तरफ आते हैं।
तो देखिए फिर से हम सीधी साइड आ गए हैं। अब हमें फंदे नहीं बढ़ाने, फोर्टी सिक्स फंदे हमारे हो गए हैं। तो दो सिलाई हम बना लेंगे बिना फंदे बढ़ाए। सीधी तरफ से जैसे हमेशा बनाते हैं इस तरीके से पूरी सीधी सिलाई बना लेंगे और लास्ट के तीन फंदे उल्टे और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी। उसके बाद हम बाजू अलग करेंगे। तो चलिए बाजू अलग कर देते हैं। देखिए हम जब सीधी उल्टी बनाते हैं इस तरीके से तो थोड़ी सी इस तरीके से खिंचाव कम होता है, जबकि हम उल्टी उल्टी बनाते हैं तो खिंचाव ज़्यादा होता है। इसलिए जैसे हमने छः नंबर कान्हा जी की ड्रेस बनाई या ज़ीरो नंबर कान्हा की बनाई, तो उसमें अगर हमने उल्टी उल्टी सिलाई बनाई तो उसका जो चौड़ाई है वो थोड़ा ज़्यादा हो गया है, ठीक है ना। अगर आप ऐसे सीधा उल्टा बनाते हो छः नंबर कान्हा जी की तो आपको फंदे हमारी उल्टी उल्टी जो सिलाई वाला बनाया उससे ज़्यादा फंदे आपको बढ़ाने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो ये हमारे छियालीस फंदे हैं। अब हम इनका अलग अलग कर लेते हैं। देखिए हमने यहाँ पर बटन पट्टी बनाई है। अगर आपको बटन पट्टी नहीं बनानी, आपको क्रोशिया करना है तो आप यहाँ पर जो है फंदे कम रख सकते हैं। लेकिन अभी हम देखिए पहला फंदा लिया हमने, दो तीन फंदे तो हमारे हो गए उल्टे उल्टे, उनको पीछे किया और एक दो और ये तीन, टोटल हम छः फंदे यहाँ पर रख रहे हैं और यहाँ से हमारी बाजू बनेगी। तो यहाँ पर गिन के ले लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह और ये बारह। हमने बारह फंदे ले लिए। ये देखिए, क्योंकि हम यहाँ पर तीन से चार नंबर कान्हा जी के लिए बना रहे हैं इसलिए हमने बारह फंदे लिए हैं। अगर आप यही उल्टी उल्टी बनाते हैं तो आपकी जो है चौड़ाई दस फंदों में भी अच्छी हो जाएगी, ठीक है ना। तो हमने बारह फंदे ले लिए। यहाँ से देखिए एक सॉरी तीन और तीन छः, ये जैसे हमने यहाँ पर लिए उसके पास बारह, एक दो तीन चार पाँच छः, बारह फंदे हो गए हमारे बाजू के पीछे की तरफ। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये बैक साइड के हैं, ठीक है ना। तो हमारे हिसाब ठीक है, पीछे की तरफ बारह और दोनों तरफ आगे आगे छः छः फंदे और बाजू के फंदे हमारे बारह फंदे। तो यहीं से हम बाजू को पहले अलग से बना लेंगे। पहला फंदा बिना बुना लेके इस तरीके से हम सीधे उल्टा बनाएंगे। तो ये दूसरी सिलाई है हमारी बाजू की। देखिए हमने कोई निशानी नहीं लगाई, यहीं से वापस हो गए हैं। तो ये छः फंदे और ये बारह हमारे ये हो गए। ठीक है, ये छः फंदे आगे के नहीं बनाने, सिर्फ बाजू बाजू के बनाने, फिर से ऐसे वापस हो जाएंगे। और ये छः फंदों की हम बाजू बनाएंगे, सॉरी बारह फंदों की बाजू बनाएंगे। बाजू हमें कितनी बड़ी बनानी है वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी बना सकते हो। इस बाजू का फोल्ड वाली भी बना सकते हो, थोड़ा सा लंबा बना सकते हो जिससे लड्डू भी ढक जाए। तो आपको अलग से दस्ताने वगैरह पहनाने की ज़रूरत नहीं है, ठंड में लंबी बाजू भी चल जाती है और उसको फोल्ड करके आप ऊंचा भी कर सकते हो। तो हम यहाँ पर पौने दो इंच या डेढ़ इंच की बाजू हमारी टोटल होनी चाहिए। मैं आपको दिखाती हूँ इंच टेप से। ये देखिए हमारी जो चोली होती है तीन नंबर कान्हा जी की हम जैसे डेढ़ इंच के करीब हम बनाते हैं, सॉरी तीन नंबर कान्हा जी के लिए। बाजू अगर हम यहाँ से नापते हैं पूरा इस तरीके से, तो देखिए हमारी दो, हमने छः नंबर कान्हा जी की नीचे से इस तरीके से दो इंच बनाई थी, तो ये टोटल हमारा तीन इंच ऐसे आ रहा था। लेकिन ये हमारी तीन से चार की है, तो हम पौने दो के करीब हम सिर्फ बाजू बनाएंगे। तो आप इस तरीके से देखिए एक इंच बस बाजू आप बना लीजिए, ये ढाई इंच के करीब यहाँ से हो गया हमारा, ठीक है ना। सिर्फ एक इंच हमने बाजू बनानी है। तो कितनी सिलाइयाँ बनानी है देखिए हमारा ऊपर से एक ही इंच है, एक दो तीन चार पाँच दस सिलाइयाँ हम बना लेंगे। दो सिलाइयाँ हमने बना ली है, तो आठ सिलाइयाँ हम सीधी उल्टी बनाते, बाद में हम नीचे उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बनाएंगे। तो आठ सिलाइयाँ हम सीधी उल्टी बनाकर तैयार करते हैं। तो ये देखिए हमने आठ सिलाइयाँ बना ली है, इस तरीके से हमारी लंबाई आ गई है। ये देखिए इंच टेप से दिखाती मैं, ये देखिए एक इंच। अब हमें उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बनाकर इसको बंद करना है, तो हम कैसे करेंगे देखिए, दो दो लाइनें सिर्फ हमारी नीचे की तरफ आनी चाहिए, तो चार सिलाइयाँ हम बना लेंगे। ये देखिए उल्टी सिलाई हमने देखिए कहीं भी कोई फंदा घटाया नहीं है, सीधी सीधी हम बना रहे हैं, क्योंकि जो लड्डू होता है हाथ में वहाँ पर थोड़ा टाइट हो जाता है कई बार, तो फंसता है। तो आप इस तरीके से बस बंद करते टाइम थोड़ा सा आप टाइट बंद कर देंगे हाथ, तो आपकी जो है आगे से बॉटम जो होती है वो अपने आप ही कम हो जाती है। अगर आपको घटाना आप घटा भी सकते हो एक एक फंदा। ये देखिए सीधी तरफ से उल्टी बनाई, दूसरी तरफ से उल्टी बनाई, तीसरी तीन सिलाइयाँ उल्टी बना लेते हैं पहले, फिर चौथी सिलाई पे हम बंद कर सकते हैं या फिर पांचवी पर आप बंद कर सकते हो। दो लाइनें आपको सीधी तरफ आनी चाहिए। देखिए अभी तीसरी सिलाई, ये देखिए आ गई ना एक लाइन, तो ये हम इस तरीके से तीसरी सिलाई बना रहे हैं उल्टी उल्टी, और चौथी पर हम बंद कर देंगे। तो ये बॉर्डर हो जाएगा नीचे का, सिर्फ दो लाइनों का। जैसे बड़ी ड्रेस होती है तो आप ज़्यादा भी बना सकते हैं। ये देखिए अब हम चौथी सिलाई पे बंद कर देंगे, दो का एक करके इस तरीके से हम सारे फंदे बंद कर देंगे। तो उल्टी तरफ से ही आपको बंद करनी है, ऐसे आपकी सिलाई ऐसे आनी चाहिए, ठीक है। ऐसे हम दूसरी बाजू भी बना लेंगे। तो देखिए लास्ट का एक फंदा ये, इसको हम इस तरीके से धागा निकाल देंगे। हमने इतना धागा रख लेना है कि बाजू की सिलाई हो जाए, ठीक है। ये देखिए थोड़ा सा ये धागा हमने रखा है, तो ये छोटी सी हमारी बाजू बन गई। इस तरीके से ही हमारी सिलाई हो जाएगी। तो देखिए आप ऐसे नाप सकते हो कितनी लंबी बाजू बनी है। ये देखिए यहाँ से, ये देखिए दो इंच के करीब बन गई है। तो आप इस बाजू को ऐसे फोल्ड कर सकते हो अगर आपको लंबी, ये देखिए क्योंकि उल्टी उल्टी है तो ऐसे आएगी, बहुत सुंदर लगेगी। और जब ज़्यादा ठंड हो तो आप इस तरीके से कान्हा जी का पूरा हाथ ढक सकते हो। चलिए ये बाजू हो गई हमारी। अब हमने यहाँ पर धागा दोबारा लगाना है। ये पीछे के दस फंदे बनाकर फिर यहाँ से हम बाजू बनाएंगे, क्योंकि ये हमारी सिलाई ऐसे आ रही है। तो यहाँ पर हम अपना धागा लगा लेते हैं। ये देखिए ऐसे हमने लगा लिया और इस तरीके से दस फंदे बनाने, एक दो तीन, थोड़ा सा हमने डबल ले लिया। अब इसे दबाते हुए चले जाएंगे। चार पाँच छः सात आठ नौ, और ये पीछे से ऐसे दबा रहे हैं हम, जिससे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यहाँ से बारह फंदों की सेम बाजू इस तरीके से बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो देखिए दोनों बाजू हमारी बन गई। यहाँ से हम बनाते आए थे, पीछे के फंदे हमने दस बना लिए थे, ये हमारे नहीं बने हैं, इसलिए यहाँ पर हम इसको छः फंदों को बना लेंगे। तो धागा लगा लेते हैं, ये तीन फंदे और उनको आगे किया, लास्ट के तीन फंदे उल्टे। ये हमारी लास्ट तक इसी तरीके से बटन पट्टी चलेगी, ठीक है। अब यहाँ से वापस, अब ये सारे फंदे दस इधर के और ये दोनों छः छः, ठीक है ना, सारे इकट्ठे बना लेंगे। तो दो फंदे हमारे कम हो जाएंगे इसमें। ये देखिए ये पांच फंदे हम बुनेंगे। ये देखिए लास्ट का जो फंदा ये और इधर का पीछे बैक साइड का दो का एक कर देंगे, ठीक है। तो ऐसे हमारा एक फंदा यहाँ कम हो गया, ऐसे दूसरी साइड हो जाएगा। और चाहे तो आप इसे बना भी सकते हो, ठीक है। तो ये देखिए ये हमने पीछे के बना ली, लास्ट फंदा ये और एक बाजू, ये दोनों का फ्रंट और बैक का एक एक मिला के दो का एक कर देना है। तो ये बन गए हमारे। अब यहीं से हमारे फंदे बढ़ने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि हमने इसमें चोली नहीं बनानी है।
ठीक है, तो ये सिलाई हो जाएगी बाजू की, इसलिए हमने यहाँ पर थोड़ा सा धागा छोड़ दिया दोनों तरफ, और यहाँ पर भी हमने फंदे डाले थे, थोड़ा सा छोड़ दिया था। अब ये टोटल फंदे जो है हमारे, इनसे हमारा नीचे का घेरा बनेगा। तो देखिए हम यहाँ पर फंदे बढ़ाएंगे, ठीक है ना। यहाँ पर हमने सीधी सिलाई बनाई, उल्टी बनाकर सीधी पर आ गए। पांच जगह हमें सिर्फ फंदे बढ़ाने हैं इसमें। तो इसके लिए हमने कुछ मार्कर बना लिए इस तरीके के ऊन के, जो हर कोई बना सकता है। ये देखिए ऐसे नोट बांध दिए हमने, ये देखिए पांच बना लिए मैंने, ठीक है। ये अब देखिए पांच कैसे लगाने हैं। ये हमारे तीन इधर के फंदे, तीन इधर के तो उल्टे उल्टे चलेंगे, बीच के एक दो तीन चार पाँच छः सात, चौदह फंदे, एक एक फंदा हमारे यहाँ कम हो गया। तो हमें पांच हिस्सों में बांटना है, तीन तो ये नहीं ऐसे ही चलेंगे, इनको तो नहीं गिनेंगे। तो अब देखिए शुरू के जो दो फंदे हैं इनको डबल करना हमने, फिर एक सिंपल बनाना है, फिर दो पे डबल करना है, फिर एक सिंपल बनाना है, फिर दो को डबल करना है, फिर एक सिंपल, फिर दो, फिर एक, फिर दो, ठीक है। तो टोटल हो गए ना पाँच। देखिए फिर से तीन इधर के, तीन इधर के, एक यहाँ पर, फिर एक छोड़ दिया दो, फिर एक छोड़ दिया तीन, फिर एक छोड़ दिया चार, फिर एक छोड़ दिया पाँच। तो यहाँ पर पांच जगह हमने मार्कर लगाना है। अगर जैसे आप बड़े कान्हा जी की बनाते हो तब भी आपको, जैसे मैंने बीच में एक एक छोड़ा है तो आप दो दो छोड़कर यानी कि पाँच या छः जगह आप बढ़ा सकते हो अगर आपको घेरा बड़ा बनाना है। लेकिन मैंने सिर्फ पाँच का ही बनाना है, पांच जगह मतलब कि फंदे बढ़ाने हैं। तो देखिए मैं एक एक मार्कर लगाती हूँ, जिससे कि शुरू में लगा लेना, फिर आपको बिल्कुल कोई गिनती की दिक्कत नहीं होगी, आपको कहाँ बढ़ाना है आसानी से, क्योंकि ये जाली वाली ड्रेस नहीं है। ये देखिए पहला फंदा हम बिना बुना लेके इस तरीके से तीन फंदे उल्टे, उनको पीछे किया। अभी शुरू के दो फंदे हमने बढ़ाने हैं, तो इन दोनों के बीच में मार्कर आएगा। तो पहले हम एक फंदे को बढ़ा लेते हैं, ये देखिए ऐसे बनाया, फिर इसी को पीछे से एक बार और, यानी कि एक से दो हमने कर लिया। फिर इसके बीच में मार्कर लगा देंगे, फिर इसके साथ वाले फंदे को भी एक से दो कर लेंगे, ठीक है। ये देखिए ऐसे सीधा बनाया, फिर इसे पीछे से सीधा बनाया। तो दो फंदे हमने बढ़ाए, तो देखिए दो, दो से चार हो गए, एक ये दो और ये दो, क्योंकि एक से दो हो गए, ये भी एक से दो, तो बीच में है। तो हमेशा आपको क्या करना है, दो ही फंदे बढ़ाने हैं। तो ये मार्कर आपको क्या हेल्प करेगा, जब आप बनाओगे तो ये इधर वाला फंदा और इधर वाला, यही दो आपको मतलब बढ़ाने, क्योंकि बीच में तो बढ़ते चले जाएंगे। फिर ये हमने एक सिंपल फंदा बना लिया, ठीक है। और फिर हम एक दो फंदे लगातार बढ़ाएंगे। तो पहले एक फंदे को इस तरीके से एक से दो कर लिया और फिर मार्कर लगा दिया, फिर दूसरे फंदे को भी एक से दो कर लिया। ठीक है, दो फंदों के बीच में आ गया क्योंकि दोनों तरफ दो दो। फिर एक सिंपल बना लेना हमने। ये चीज़ हम उल्टी सिलाई में भी कर सकते थे। ठीक है, एक हमने ऐसे बना लिया, फिर ये दो फंदे तो इसको हम एक से दो कर लेंगे, फिर मार्कर लगा देंगे, फिर दूसरे फंदे को भी एक से दो कर लेंगे। तो आप समझ गए होंगे जो दो फंदे मैं बढ़ा रही हूँ उनके बीच में मार्कर लगाया है। ठीक है, फिर ये सिंपल फंदा एक उतार लेंगे, फिर ये दो फंदे लगातार बढ़ाएंगे, एक से दो किया और इसके बीच में मार्कर लगा दिया, अगले फंदे को भी एक से दो। और एक सिंपल फंदा बना लिया। अभी लास्ट के देखिए तीन फंदे ये हैं, दो ये, इन दोनों के बीच में मार्कर आएगा। तो पहला हम बढ़ इसको एक से दो कर लेते हैं, एक गड़बड़ हो गया, एक बार बनाया और फिर से इसे दोबारा बनाया और यहाँ पर भी मार्कर लगा दिया और दूसरे फंदे को फिर एक से दो बना लिया। उनको आगे के लास्ट के फंदे तीनों उल्टे हैं। ठीक है, अभी देखिए आप पांच जगह मार्कर आ गया है और फंदे भी हमारे बढ़ गए हैं, यानी कि चार इधर, चार सॉरी दो इधर बढ़े तो चार हो गए ना, दो पे तो चार इधर, चार इधर, चार इधर, चार इधर, चार इधर, तो दो दो फंदे बढ़े, दस फंदे हमारे बढ़ गए हैं। उल्टी सिलाई पूरी उल्टी, लेकिन मार्कर को कैसे रखना है आपको एक बार देख लीजिए। ये देखिए, तो देखिए यहाँ पर मार्कर आया तो इसे सिलाई में लेके पीछे की तरफ करना। अगर आप आगे की तरफ ऐसे कर दोगे और फिर आगे फंदे बनाओगे तो ऐसे बंध जाएगा, ठीक है ना। तो इसको पीछे की तरफ ऐसे रखना है आपको और उल्टी सिलाई बनाते हुए जाना है। आप गिन के बनाना चाहे तो गिन के भी बना सकते हो, लेकिन इससे बहुत हेल्प मिल जाती है। मार्कर को ऐसे किया, पीछे की तरफ किया और आगे के फंदे हमने उल्टे बना लिए। तो फिर से सीधी तरफ आते हैं।
तो देखिए सीधी तरफ आ गए, उल्टे तीन फंदे बना लिए हमने, पीछे की तरफ उनको कर दिया। अब ये देखिए हमने दो फंदों को लगातार बढ़ाया था, यानी कि इस तरीके से, तो एक इधर बढ़ गया एक इधर, तो मार्कर के दोनों तरफ ये देखिए दो दो फंदे हो गए हैं ना, ये देखिए दो इधर दो इधर। तो अब कैसे बनाना है, ये देखिए पहला फंदा हमने बना लिया सीधा ऐसे सिंपल, अभी मार्कर आ गया, ठीक है ना। इसके दोनों तरफ के एक एक फंदे को हमने एक से दो कर देना है, देखिए एक और फिर पीछे से इसे सिलाई में वापस ले लेंगे, क्योंकि फिर से हमें इसी मार्कर के दोनों तरफ के फंदे बढ़ाने हैं। अब इसके साथ में ये वाला फंदा है, इसको भी एक बार बनाया और फिर पीछे से दूसरी बार, ठीक है ना। इस मार्कर के दोनों तरफ के फंदे बढ़ गए। अब देखिए यहाँ पर मार्कर है तो ये दोनों फंदे हमारे बढ़ेंगे, तो बीच में तीन फंदे इनको हम ऐसे ही बना लेंगे सीधे सीधा, एक दो और ये तीन। अगली बार पाँच हो जाएंगे। तो आप ऐसे गिन के भी बना सकते हो। जब भी आप फंदे बढ़ाएंगे तो आपका एक एक फंदा बढ़ जाएगा। बीच में तो एक था ही, अब एक इधर बढ़ा एक इधर और बीच में सिंपल जो बुना था तीन हो गए ना। आगे आपको पाँच हो जाएंगे क्योंकि अब फिर फंदे बढ़ेंगे। तो आप गिन के भी बना सकते हैं। देखिए मार्कर के इधर वाला फंदा एक से दो किया, सिलाई में मार्कर को ऐसे उतार लिया, देखिए खुल गया हमारा। फिर भी हम बाद में ये देखिए इसको लगा लेते हैं और इस फंदे को भी हम एक से दो कर लेते हैं। फिर ये देखिए एक दो और ये तीन, फिर मार्कर आ गए इसके। इसी तरीके से हम बनाते रहेंगे, जितना भी आपको लेंथ चाहिए उतना। मार्कर को ऐसे उतार लिया, फिर इसके साथ वाले फंदे को भी इसी तरीके से बढ़ा लिया। तो हमेशा दस फंदे आपके बढ़ेंगे, बीच के तीन फंदे और फिर मार्कर के दोनों तरफ फंदे बढ़ाने, एक बार और ये दो, ठीक है। तो ये अपनी हेल्प के लिए है बस कि हाँ हमेशा इन दोनों को ही बढ़ाना है जिससे हमारे से गलती ना हो, ठीक है। ये देखिए फिर यहाँ लास्ट वाला मार्कर आ गया, इसके भी दोनों तरफ का एक एक फंदा बढ़ा लेंगे, मार्कर को ऐसे उतार लेंगे, फिर दूसरे फंदे को भी बढ़ा लेंगे और ये यहाँ पर एक फंदा है, इसको सीधा बना लेंगे और लास्ट के तीन फंदे उल्टे, उल्टी सिलाई पूरी उल्टी। फिर से सीधी तरफ आएंगे तो इसी तरीके से देखिए जहाँ जहाँ मार्कर है उसके दोनों फंदों को बढ़ाना है, बीच के हमारे डबल होते जाएंगे। देखिए डबल हो भी, सॉरी एक एक बढ़ जाएगा। ये देखिए मार्कर यहाँ है ना, एक दो तीन चार पाँच छः हो गए हमारे, छः तो नहीं होने चाहिए। फिर से गिनते हैं, देखिए अच्छा ये मार्कर है हमारा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सॉरी सात हो गए हैं।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, हाँ सात ही होंगे क्योंकि एक एक तो बड़ा है और एक एक हमने बनाया है, वो भी तो है ना। हाँ मैं भी पजल हो रही हूँ। ये देखिए दो फंदे इस तरफ दोनों एक साथ है, वो तो हमने गिने नहीं, बीच के तीन फंदे गिने थे तो पाँच तो पहले से थे, एक एक और बढ़ गया तो सात हो गए। अगली बार फिर एक यहाँ बढ़ेगा, एक यहाँ, तो नौ हो जाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आप बढ़ाते रहिए। तो देखिए हमने इतना बना लिया है। ये देखिए जितनी हमारी बाजू है, यहाँ से हम देख रहे हैं, यहाँ से देखिए इतना हमने बनाना है, तो हमारा बन ही चुका है। एक बार और हम फंदे बढ़ाएंगे। ये देखिए तीन उल्टे ले लिए और उसके बाद हम उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बना के बंद कर देंगे। उनको पीछे किया, देखिए यहाँ पर हमारे मार्कर के बाद कितने फंदे बढ़ चुके हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। यहाँ पर हमारे, जबकि हमने शुरू में इस तरीके से दोनों फंदे बढ़ाए थे और ये सात फंदे हमारे इधर हो गए हैं। ये मार्कर है हमारा, तो ये सॉरी ये लास्ट वाला जो सातवां फंदा इसको हम बढ़ाएंगे क्योंकि हमने मार्कर के दोनों तरफ फंदे बढ़ाने हैं। तो ये देखिए ऐसे बनाया, फिर से ऐसे बनाया, तो ये आठ फंदे हमारे टोटल यहाँ पर हो गए। मार्कर को ऐसे ले लिया, या आप उतार भी सकते हो मार्कर अब, क्योंकि हमें इसके बाद फंदे नहीं बढ़ाने, तो हम इसको हटा देते हैं और इसके साथ वाले फंदे को इस तरीके से बढ़ा लेते हैं। तो ये देखिए ऐसे एक लाइन सी आपको दिखाई देगी, ठीक है ना। और फिर यहाँ पर आगे फंदे हम बढ़ा लेते हैं, सॉरी बना लेते हैं, बढ़ाना तो सिर्फ मार्कर के दोनों तरफ ही है। ये देखिए तो हमारा देखिए एक फंदा था बीच में और ये कितने फंदे हो गए हमारे। ये देखिए फिर मार्कर आ गया, इसको हमने मार्कर के साथ वाले को एक से दो किया और इसको खोल दिया और इसको भी हमने, क्योंकि लगातार दो हमने फंदे बढ़ाने हैं, ठीक है। अगर मैं आपको वैसे दिखाऊं बीच में ये पंद्रह फंदे हैं और अब एक एक बढ़ाएंगे तो सोलह सत्रह फंदे यानी कि हो जाएंगे। तो इस तरीके से हम ये पूरी सिलाई बना लेंगे और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बना लेंगे और सीधी तरफ से फिर हम उल्टी बनाकर बॉर्डर बनाएंगे जैसे हमने बाजू में बनाया था। ये देखिए फिर से एक से दो किया और मार्कर को निकाल के हमने हटा दिया और दूसरे फंदे को भी एक से दो बना लिया। तो ये पूरी बना लेते हैं, उल्टी सिलाई बना लेते हैं और फिर हम ऐसे उल्टी उल्टी चार सिलाइयाँ पांच सिलाइयाँ जितनी भी आपको लाइनें बनानी हो उतनी लाइनें बना के आप नीचे से बंद करेंगे।
तो देखिए सीधी साइड आ गए हैं। अब हम उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बनाएंगे दोनों तरफ से। तो जैसे हमने बाजू में तो दो ही लाइनें बनाई थी, इसमें हम तीन लाइनें बनाएंगे, यानी कि छः सिलाई, छठी सिलाई पर हम फंदे बंद कर देंगे। तो इस तरीके से दोनों तरफ से उल्टी उल्टी सिलाइयाँ हम बनाएंगे। तो इसमें हम कहीं भी क्रोशिया इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसलिए हमने चारों तरफ हमने यहाँ पर ऐसे बॉर्डर बनाए, यहाँ पर और यहाँ पर हमने बॉर्डर बनाया। तो देखिए हमारी दो लाइनें बन गई। तीसरी लाइन जब हम बनाएंगे तो इसी पर हम बंद कर रहे हैं सीधी तरफ से। ये देखिए इस तरीके से। तो हम यहाँ से फंदे बंद कर देंगे। तो देखिए तीन लाइनें आ गई ना, एक दो तीन। इस तरीके से सारे फंदे हम बंद करेंगे। तो ये देखिए हमारी ड्रेस बन गई है। अब हम सिलाई कर लेते हैं। देखिए हमने नेक पे भी धागा छोड़ा हुआ है, बाजू पे भी, बाजू ऐसे सिलाई कर लेंगे। तो मैं नेक आपको दिखा देती हूँ, ऐसे हमने बाजू सिलाई करनी है। तो धागा अपना सुई में डाल लेते हैं और ये देखिए ये सीधी साइड है, इसको इस तरीके से ऐसे करना है। ये उल्टी साइड है और यहाँ से आपको थोड़ा सा सफाई से सिलना है। ये देखिए ऐसे ऐसे पकड़ना है और एक बार यहाँ से ऐसे आपको अलग से दिख जाएगी, पास पास में आपको सिलना है ऐसे, ज़्यादा खुला खुला नहीं सिलना है। ये देखिए ऐसे और फिर इधर से। तो ये सिलाई कर लेते हैं, बाजू ही सिल लेते हैं। ये देखिए तो इसमें हम क्रोशिया इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर आपको करना है तो आप वीडियो देख सकते हैं, उसी तरीके से आप कर सकते हो। लेकिन इसमें हमने बटन पट्टी वगैरह सब बनाई है। किनारे पे आके ऐसे धागे को कट कर देंगे। तो ये देखिए ड्रेस बनके तैयार हो गई। ये हमने बाजू सिल दी है, ये देखिए। तो मैं आपको नाप के बताती हूँ बाजू कितनी बनी है। ये देखिए यहाँ से ही नेक से ये देखिए ढाई इंच बनी है, जबकि हमारी यहाँ से देखिए सिर्फ सवा इंच है। तो लंबी लगे तो आप ऐसे फोल्ड कर सकते हो, ठीक है ना। और ये देखिए ऊपर से हमारी हुड बन गई है, जो चार नंबर कान्हा जी को भी आ जाएगी और तीन को भी आ जाएगी। और ये देखिए घेरा काफ़ी अच्छा बना है। देखिए हम इस ड्रेस में घेरे को इस तरीके से रखते हैं, एक के ऊपर एक। और ये कलीदार घेरा हमने ऐसे बनाया है, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो ये हमारी कुछ ड्रेस इस तरीके से आएगी।
ये देखिए, अब बूट हमने बना ही लिए हैं। अगर आप पूरी ड्रेस भी बनाते हो, जब भी देखिए घेरा पूरा बना हुआ है, ठीक है ना, क्योंकि इसमें हमने क्रोशिया नहीं करना था इसलिए थोड़ा सा घेरे को, और बाकी आप यहाँ चाहे तो डोरी लगा सकते हो, लेकिन ये घेरा यहीं से शुरू है लाइन में, देखिए इस तरीके से, इसलिए इसमें हम डोरी नहीं, आप बेल्ट बांध सकते हैं, ऊपर से एक पट्टी बांध सकते हैं, डोरी बांध सकते हैं, वो आपकी कान्हा जी की तगड़ी बांध सकते हैं, लेकिन ये हमारी इस तरीके से देख बहुत ही प्यारी सी छोटी सी ड्रेस बनी है जो तीन और चार नंबर कान्हा जी के लिए हमने बनाई है। इसमें कोई क्रोशिया इस्तेमाल नहीं किया। तो मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। टोटल ड्रेस मैं दिखा देती हूँ आपको कितनी लेंथ है इसकी। यहाँ से देखिए साढ़े तीन इंच है और बाजू से थोड़ा हमने घेरा बड़ा ही बनाया है क्योंकि हमने तीन से चार बनाया है इसको। तो इस तरीके से आप बनाएंगे तो बहुत ही प्यारी सी लगेगी। तो मुझे उम्मीद है आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो हमेशा की तरह वीडियो को लाइक कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और राधे राधे लिखना ना भूलिएगा। राधे राधे।